नमस्कार, मैं हूँ Ramesh Bhatt और मैं nathua khan के तोकसेरी में हूँ। और फार्मर्स की आय दुगनी कैसे हो सकती है, उसके लिए एक इंटीग्रेटेड फार्मिंग मॉडल क्या हो सकता है, वो काम कर दिखाया है यहाँ पर jagdish singh bisht जी ने। दरअसल वो गुड़गांव में रहते थे, उनका अपना बिजनेस था, सब कुछ छोड़ा, अपनी जमीन में लौटे और आज अपना काम शुरू किया है। अब उनके जरा इनोवेटिव आइडियाज को आप सुनिए और मैं चाहता हूं उन इनोवेटिव आइडियाज से आप भी प्रेरणा लीजिए ताकि आने वाले समय में आप भी इंटीग्रेटेड फार्मिंग कर सके। जगदीश जी, बहुत धन्यवाद और बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके और आप वाकई अद्भुत कर रहे हैं, आपकी सोच बहुत अद्भुत है। क्या-क्या आप इंटीग्रेशन में, जब आप इंटीग्रेटेड फार्मिंग की बात करते हैं, आपकी नज़र में क्या-क्या है?
सर सबसे पहले नमस्कार, मेरा नाम jagdish singh bisht है, मैं अपना नाम बताना चाहूँगा और मैं इंटीग्रेटेड से रिलेटेड मैं आपको बताना चाहता हूँ। जैसे एक गौशाला, मेरी हमारी जो पहाड़ की गाय है, बद्री गाय को मैं थोड़ा सा संरक्षण देना चाहता हूँ। बद्री गाय हालांकि दूध कम देती है, एक बद्री गाय को मैं पाल के उसकी दूध से मैं घी मार्केट में लाऊंगा और दूसरा साथ ही साथ और उसके गोबर से मैं धूप बत्ती और दिया, उपले, काफ़ी सारी चीज़ें बनती हैं जो मैं आजकल मार्केट में काफ़ी बिक रही हैं, मैं उन चीज़ों को मार्केट में लाऊंगा। दूसरा उसके साथ साथ ही गौशाले के साथ साथ मेरा रैबिट फार्मिंग का भी विचार है, रैबिट फार्मिंग का कर रहा हूँ, गोट फार्मिंग का करना है मैंने, उसके साथ साथ ही मछली पालन का कर रहा हूँ और उसके साथ साथ ही मुर्गी पालन का, पॉली हाउसेस, मशरूम, ये सारी चीज़ें मैं एक इन हाउस कर रहा हूँ। साथ ही साथ इसके साथ साथ ही मैं eco tourism, farm house eco tourism, जो चीज़ हमारे यहाँ पे अभी नहीं है बिल्कुल भी किसी के पास भी, उस चीज़ को मैं टूरिस्ट को ये चीज़ दिखाना चाहता हूँ कि पहाड़ में खेती कैसे होती है और यहाँ की आजीविका कैसी चलती है, यहाँ की जो गायें हैं या मतलब कोई जानवर है उनको कैसे पाला जाता है, कैसे रखा जाता है, कैसे उनको खिलाया पिलाया जाता है, सारी चीज़ें मैं यहाँ पे इन हाउस दिखाना चाहूँगा।
अच्छा, मुझे ये भी बताइए कि आपने बहुत सारी चीज़ें मैं देख रहा था, स्ट्रॉबेरी आपने लगाई है, कीवी आप लगाने का प्लान कर रहे हैं, हल्दी, अदरक, नॉन सीजनल वेजिटेबल सब कुछ आपने लगाया। थोड़ा सा आगे को चलते हैं, तो ये सब आपको लगता है कि इन सब से हम कहीं ना कहीं आने वाले दिनों में जो जो असली फार्मर्स की आय बढ़ानी है उसको ये इंटीग्रेशन में जाना होगा?
जी बिल्कुल, क्योंकि बूंद बूंद करके कहते हैं ना, बूंद बूंद करके घड़ा भरता है। एक चीज़ से हम अपने आप को सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, इसीलिए छोटी छोटी चीज़ें हमें पकड़ के चलनी पड़ेगी। इसमें अभी हमारा एक प्लान मधुमक्खी का भी है, मैं वो भूल गया था, मधुमक्खी पालन का भी है, क्योंकि हमारे यहाँ पे काफ़ी सारे बगीचे वगैरह भी हैं, वो उसके साथ साथ ही हम मधुमक्खी भी रहना रखना चाहते हैं सर। और साथ साथ ही क्या है कि जब तक हम छोटी छोटी चीज़ों को नहीं पकड़ेंगे, जैसे आपने कहा हल्दी और अदरक और कीवी, ये चीज़ों को हम लेके नहीं चलेंगे तो हमारा जो आजीविका है वो नहीं चल पाएगी चल पाएगी, क्योंकि कभी-कभी कोई फसल ख़राब हो जाती है तो दूसरे उसको सर्वाइव करने के लिए दूसरी फसल हमको सपोर्टिंग करेगी सर।
तो गुड़गांव में आपके पास अपना व्यापार था, उसे छोड़ने का कहीं मन में मलाल तो नहीं है या यहाँ ज्यादा अच्छा लग रहा है?
नहीं सर, वहाँ पे देखो हम ज़रूर यहाँ से बाहर जाते हैं, बाहर जाके पैसा ज़रूर कमा लेते हैं, लेकिन जो आत्मिक शांति है वो यहाँ पहाड़ में है। पहाड़ का शुद्ध पानी, शुद्ध हवा और शुद्ध क्लाइमेट वो हमको काफ़ी रिलैक्स करती है। साथ ही साथ हमें ये भी अपनी मातृभूमि में आने के बाद एक बहुत अच्छा फील होता है इसके लिए। तो इसीलिए हम यहाँ पर आके मैं फ्री माइंड दस घंटे बारह घंटे इतना मैं आराम से चौदह घंटे आराम से यहाँ पर काम करता हूँ, बिल्कुल किसी टेंशन के।
मैं लाखन सिंह नेगी जी का apple farm देख रहा था, तो उन्होंने किस तरह से वहां पर शुरू किया, तो उन्होंने मुझे बताया कि वो आपके बारे में बताना चाहते हैं कि आप किस तरह से integrated farming कर रहे हैं।
जी, वो मैं उनका भी धन्यवाद करना चाहूँगा, उनकी वजह से ही मैं आज यहाँ पर खड़ा हूँ, क्योंकि उनने मेरे को बहुत सपोर्ट किया, उनकी वजह से मैं आज यहाँ पर खड़ा हूँ। जो apple farm का भी उनका विचार था, काफ़ी हमारी उस पर डिस्कशन हुई, तो हमने कहा कि apple farm बनाना है, तो अभी हम बहुत सारे apple farm बनाने हैं, लोगों को भी इसके साथ हमने जोड़ना है।
हाँ, तो आइए जरा लाखन जी आइए, तो जरा मुझे आप बताइए कितने integrated farming model हम पहाड़ में खड़ा कर सकते हैं, मतलब खुद से अगर हम थोड़े देर के लिए गवर्नमेंट को दूर रखें, कितने लोगों को हम और जोड़ सकते हैं, ताकि ये जो बेल्ट है हमारी पिछड़ी बेल्ट मानी जाती है, यहाँ अगर हम integrated farming model खड़ा करें।
देखिए, जो हमारा ब्लॉक है रामगढ़ ब्लॉक और विधानसभा भीमताल में हमारा रामगढ़ ब्लॉक आता है, उसके साथ साथ धारी में जो है दो ब्लॉक हमारे और भीमताल जो ब्लॉक है, तब भी हमारे काफ़ी अच्छे यहाँ पर farming होती है और सरकार द्वारा भी काफ़ी प्रमोट किया जाता है।
हाँ, हाँ,
व्यक्तिगत रूप से मैं कहना चाहूँगा कि अगर हम टेक्निकल farming की तरफ जाएं, integrated farming की तरफ जाएं, तो हमने जैसे हर न्याय पंचायत स्तर पर जैसे जो दूरस्थ गांव है, जैसे उगलकांडा ब्लॉक है, मैंने वहाँ पर कोई भी integrated farming या कोई भी पॉली हाउस से सरकार की जो योजना को धरातल पर नहीं देखा।
हम्म, हम्म, हाँ,
मेरा उद्देश्य यही है कि हम अपने व्यक्तिगत स्तर पर लोकल के लोगों, बेरोजगार जो युवा साथी हैं, उनकी ज़मीनों पर
हाँ, हाँ,
उन उनके साथ एक जॉइंट एडवेंचर करके वहाँ पर ये चीज़ें एक मॉडल farming तैयार करें और लोकल के बेरोज़गार युवाओं को हम वहाँ पर ट्रेनिंग दें, जिससे ये होगा कि आने वाले समय में हमारे जो दूरस्थ ग्राम सभाएं हैं, जो न्याय पंचायत स्तर पर अगर हम मॉडल farming की अगर एक एक मॉडल तैयार कर दिया कर दें तो वही चीज़ हमारे देखा देखी अन्य ग्रामीण भी करेंगे।
हाँ, बिल्कुल करेंगे। जगदीश भाई बहुत धन्यवाद, मुझे बड़ा अच्छा लगा आपसे मिलके।
धन्यवाद जी, thank you sir, thank you very much, thank you very much.
हैं, हमारे पहाड़ के लोग ऐसी अपनी मिट्टी में रह के काम करें।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
farmer की आय दुगुनी करने का जो रहस्य है वो किसी से छिपा नहीं है। आप integrated farming करिए और जो जगदीश भाई ने और यहाँ पर लाखन जी ने जो एक पूरा मॉडल तैयार किया है, आप इसे देखने आइए, यहाँ पर आप ट्रेनिंग ले सकते हैं, लेकिन आप करिए, इस धरती पे रह के कुछ करिए और यकीन मानिए हम अपनी ज़मीन पे रह के अपना रोजगार भी खड़ा कर सकते हैं, दूसरों को भी उस रोजगार से जोड़ सकते हैं, हम खुद भी आत्मनिर्भर बन सकते हैं और अपने Uttarakhand को भी आत्मनिर्भर बना सकते हैं।